चौकीदार, चौकीदार।
आप आश्वस्त रहिए, आपका ये चौकीदार पूरी तरह से चौकन्ना है।
दोस्तों, हीरे की परख जोहरी को ही पता है, बराबर। हर कोई हीरे की कदर नहीं कर सकता, हम लोग तो उसे शायद कांच का टुकड़ा समझकर यूं ही फेंक दें। ठीक ऐसा ही एक केस हुआ है Rafale और भारतीय एयरफोर्स के बीच में। दरअसल Rafale, जिसका कि प्रोडक्शन भी बंद कर दिया गया था और कहीं से भी उसे कोई एक्सपोर्ट ऑर्डर नहीं मिला था, उस Rafale को भारतीय एयरफोर्स ने पहचाना और इस बात का निर्धारण किया कि हाँ, ये चाइना और पाकिस्तान दोनों ही हमारे दुश्मनों से लड़ने के लिए परफेक्ट रहेगा। उसके बाद भारत ने इसका ऑर्डर दिया। आप जानते हैं कि इसका ऑर्डर प्लेस करने में भी भारत को कितनी तकलीफें हुई और इसके बाद जो हुआ भारत के अंदर वो एक अलग ही चीज़ थी। यानी राहुल गांधी और नरेंद्र मोदी के बीच में जिस तरह की फाइट हुई थी Rafale को लेकर, यकीनन वो पूरी दुनिया के अंदर एक एडवर्टीजमेंट था Rafale के लिए कि देखिए जी, भारत जो कि दुनिया का नंबर चार का सबसे ताकतवर देश है, चाइना और पाकिस्तान जैसे घटिया से घटिया देश इसके दुश्मन ठहरे, वही भारत इन घटिया दुश्मनों को काउंटर करने के लिए Rafale जैसा फाइटर एयरक्राफ्ट खरीद रहा है। तो सोचिए Rafale कितने ज़्यादा ताकतवर होंगे। इस बात की चर्चा पूरी दुनिया में होने लगी। और सबसे बड़ी बात है कि हमें इसे तिब्बतियन एरिया में चाइना को काउंटर करने के लिए चाहिए थे। तिब्बत का वो इलाका जहां पर अच्छे अच्छे एयरक्राफ्ट नहीं जा पाते, वहां पर Rafale को लड़ना था और इसी काम के लिए हमने उसे चुना। ये सारी बातें जब दुनिया वालों के सामने आई तो कहीं ना कहीं Rafale के अच्छी खासी एडवर्टीजमेंट हो गई। उसके बाद बताया जा रहा था कि Rafale की सेल तीस गुनी तक बढ़ गई थी। मैं आपको बता दूं कि इसके बाद इजिप्ट ने ऑर्डर किया, इजिप्ट के बाद में यूएई ने ऑर्डर किया, ग्रीस ने ऑर्डर किया, क्रोएशिया ने ऑर्डर किया। इसके बाद मैंने एक वीडियो बनाकर आपको बताया था कि सर्बिया भी इसका ऑर्डर प्लेस करने वाला है और अभी बताया जा रहा है कि बयालीस की संख्या में Rafale जो कि एडवांस होंगे, नेक्स्ट जनरेशन होंगे, वो इंडोनेशिया ने भी खरीद लिए हैं, जिसके तहत इंडोनेशिया को मिलने वाले हैं बयालीस की संख्या में Rafale. अब जब भी कोई नया देश Rafale का ऑर्डर प्लेस करता है तो मैं आपको वीडियो बनाकर ज़रूर बताता हूँ, केवल इसलिए नहीं कि इस पर व्यू आए, लेकिन ये बताने के लिए कि देखिए जी, हम लोग डे बाय डे Rafale से दूर हटते जा रहे हैं। यानी ये जो छत्तीस Rafale हमने ले लिए, मेरे ख्याल से इसके बाद अब भारत कोई भी Rafale नहीं आ पाएगा, क्योंकि ये बात मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि फ्रांस बीस से लेकर बाईस Rafale हर साल मैन्युफैक्चर कर सकता है, इससे ज़्यादा की कैपेसिटी उसके अंदर नहीं है। अगर अपनी कैपेसिटी को बढ़ानी भी हो तो इसमें भी बहुत सारा समय लग जाएगा। अब ऑब्वियसली जिन्होंने पहले बड़े-बड़े ऑर्डर्स प्लेस किए हैं उन्हें पहले डिलीवरी दी जाएगी फ्रांस की तरफ से, फिर अगर भारत एडिशनल रफाल्स के लिए डील करता है तो फिर बाद में इन सभी की डिलीवरी कंप्लीट हो जाने के बाद भारत को डिलीवरी होगी, यानी इसमें लग सकता है अच्छा खासा समय। मैं आपको बता दूं कि फ्रांस के पास जिस तरह की स्थिति है फिलहाल, यानी जो बीस बाईस मैन्युफैक्चर कर पाता है वो हर साल, अगर अभी की स्थिति में हम लोग कोई aditional Rafale बुक करते हैं, मान लीजिए छत्तीस या बहत्तर कर देते हैं, तो यकीन मानिए कि ये तब आएंगे जब तक हमारे पास तेजस मार्क टू ऑलरेडी आ चुका होगा, या फिर हमारे amca के भी आने का बिल्कुल समय आ चुका होगा, तब जाकर इनकी डिलीवरी कंप्लीट होगी। क्योंकि वन एट्टी एट के लगभग इसके ऑर्डर प्लेस ऑलरेडी हो चुके हैं और आने वाले समय में और बढ़ेंगे।
इन सभी की जानकारी मैंने आपको डिटेल में दी है। मैं आपको हर वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपके पास टाइम हो तो सभी वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। आपको इससे संबंधित सारी जानकारियाँ मिल जाएगी कि किसने किसने कब कब इन्हें खरीदा है और कौन खरीदने वाला है। अब ये स्थिति आ चुकी है कि भारत के हाथों से Rafale कहीं ना कहीं दूर जाते जा रहा है। हम ही ने इसका एडवर्टीजमेंट किया, हम ही ने इसे दुनिया के सामने लाया, लाइमलाइट में लाया, इसे ग्लैमराइज किया और अब देखिए कि भारत के हाथ से ये दूर चले गया है। चलिए, अगर फ्रांस कोई नई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाता भी है तो उसमें भी समय लगेगा, तब भी अल्टीमेटली बात वही आ जाएगी कि सत्ताईस अट्ठाईस तक हमें इनकी डिलीवरी शुरू हो पाएगी। तो ये जो बीच में खबरें निकल कर आ रही थी कि हमारी एयरफोर्स ये चाहती है कि हम aditional rafale खरीद लें और कागजी कार्रवाई भी इसके लिए बोले जा रहा था कि कंप्लीट हो गई है, ये सारी चीज़ें अब फीकी पड़ती हुई दिखाई दे रही हैं। तो अब खैर देखने वाली बात रहेगी कि क्या ऐसी परिस्थिति में भारत फिर से ऑर्डर प्लेस करता है Rafale के लिए या फिर हमारे स्वदेशी फाइटर एयरक्राफ्ट की तरफ ही ज़्यादा ध्यान देता है, इंजन को डेवलप करने में ध्यान देता है, ताकि इस तरह की प्रॉब्लम्स हम लोग हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करते हैं। जब भी हमें एयरक्राफ्ट चाहिए हो हम हमारे खुद के स्तर से इन्हें बना पाएँ। अब इस पूरे मुद्दे पर आपका क्या मानना है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।